की बड़ी खबर आपको बता दें, sharad Pawar को Income Tax department की तरफ से नोटिस भेजा गया है। चुनाव में दायर हलफनामे को लेकर यह नोटिस भेजा गया है।
2004, 2009, 2014 और 2020 के लिए नोटिस भेजा गया है। पवार ने कहा Income Tax का Love Letter आया है। वहीं आपको बता दें आज एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के सामने संजय राउत की भी पेशी होनी है। संजय राउत ने कहा है कि शिवसैनिक ईडी दफ्तर के बाहर ना जुटें और जांच एजेंसियों का मैं सहयोग करूंगा। चुनाव में दायर हलफनामे को लेकर भी नोटिस जारी किया गया।
तो 1034 करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग केस में उनकी पेशी होनी है। बड़ी खबर आपको बता रहे, दो तस्वीरें भी आपके सामने हैं, क्योंकि Income Tax की तरफ से आप देखिए, डिपार्टमेंट की तरफ से sharad Pawar को नोटिस भेजा गया है और क्योंकि चुनाव में जो दायर हलफनामे उनकी तरफ से किए गए उसको लेकर ये नोटिस भेजा गया। कहा जा रहा है कि 2004, 2009, 2014 और 2020 के लिए ये नोटिस भेजे गए हैं।
वहीं संजय राउत को भी आज पेश होना है। 1034 करोड़ का मनी लॉन्ड्रिंग केस है जिस मामले में संजय राउत की पेशी होगी। आज अपने ट्विटर हैंडल से संजय राउत ने ट्वीट भी किया है कि मैं ईडी के सामने पेश हो रहा हूं दोपहर 12 बजे। समन मुझे इशू किया गया था और मैं इन्वेस्टिगेशन में पूरा पूरा कोऑपरेट करूंगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। और साथ ही उन्होंने कहा कि मैं शिवसैनिक से अपील करता हूं कि not to gather at the ed office, शिवसैनिक इकट्ठा ना हो।
तो देखिए, ट्वीट करके उन्होंने अपील जो की है और साथ ही साथ ये बता दिया है कि आज वो ईडी के सामने पेश होने वाले हैं, क्योंकि इससे पहले भी उनको समन भेजा गया था, लेकिन अब वो ये समझ चुके हैं कि मुश्किलें बढ़ रही हैं, सरकार भी सत्ता से चली गई है, हाथ से जा चुकी है, तो कहीं ना कहीं अब वो ये मैसेज देते हुए।